स्वेट मार्डन दी पुस्तक, आतम विश्वास्ता, चम्तकार्दा, अगला विश्च है, उत्षा बना के रखो. लगातार चिंता नाल स्री रख सेथ ते जिनना भुरा असर पहनदा है, उनना शायद किसी हूर गाल नाल नहीं पहनदा. उत्षा पांग होननाल सेथ ते बड़ा मारा असर पहनदा है, असल च उत्षा पांग चिंता, निराशा, सब्दाई असर हानी कारक है. रस्किंदा कहना है के दिल डुब्या ता बेड़ी डुब्या, मैं उत्षा पांग तो बिना जाई, किसे दूजी गाल नू नहीं जानदा, लड़ी मनुक नू इननी हानी पहुचा सकती हुरे, आस तुंदली हुंदी है, इच्छा बल खत्तम हुंद है, कारज शक्ती सुमा पत्थुन दिये, क्या भी गया है, इच्छा तक सा तक आस, जद आसी खत्म हुंदी है ते जीवंचे रही की जन दे, सारा उत्षा ही ठंडा पह जाए ता सब कुझ सुनना सुनना ते खली खली जै लगण लगदे, सब कुझ अनंद हीन हो जन दे, कि तुसी कदे सोचे हैं क ज़ा तुसी उत्षा हीन हुन देओ, ता तुसी अपने नल की कर देओ, तुसी स्वय मननू ना पक्खी बना लें देओ, मननू हां पक्खी ते रचनात्मक होना चाहिदे, उसे विलियो नास कर दे, तो अड़ी कारिज शक्ती नू जाद के उनू होना चाहिदे, निर्ना करन वड़ा सिर्फ रचनात्मक मन ही रचना कर सकदे, जेडा वपारी हमेशा ही माड़े देना ते नुकसान दी गाल सोच दयासल चो मंदी दे दिना नू ही बुलारेया हुन दे, उत्षा पांगनाल अनर्थ हुन दे, नतीजा प्यानक हुन दे, जिस सेना दा उत्षा हार गया, उता जानु हार गया, कुछ लोग ता उत्षा हारन तो बाद यतन करना ही बंद कर दन दे, उमदम के समदे बन की रहा जान दे, ते उनती करनी बंद कर दन दे, जीवन उनती किसी के यतनते निर्बर नहीं, सो लगातार मेनत दे अधीन है, अच्चल निष्ठा नाली पत हुन दिये, दिमाग चुत्षा रखो, इस नाल सरीर कामच लगा रहेगा, उसे नाल जीवन उच्चा होएगा, कई बर इंसान मेनत कर रहे हुन दे, पर उन्हों फाल नहीं मिल दा, वो हैरान हुन दे कि इस कामनों स्वै इच्छा दिवरुद कर रहे हुन दे, तो मेनत पिरीत दिशाज कर रहे हुन दे, इसलिए उन्हों फाल नहीं मिल दा, दिमाग चुत्षा रखो, श्रीर अपने आप काम करदा रहे दा, यतन फाल मिल दे, पर कामना फाल नहीं मिल दा, बबूल दे रुख बिजणनल अंब नहीं मिल दे, नेरा सा शाक्कते परमनाल स्वै प्रोसा खतम हुन दे, इसे लिए कम सही नहीं हुन दा, कई लोग स्वै विचारा नू गंदा कर दे, शक्ती नू तुछ समय दे ती हीन विचारा नू मंच रख दे, शम ता खतम हुन दी है, ती कम च मन नहीं लगदा, जे रचना नहीं कर सक दे, तो नास क्यूं कर दे हो, जे सद्धा मन केंद है, कि मैं अमीरी दी सफलता दी कामना ता करदा, पर मेरा नसीब चंगा नहीं, मैं मिनत करदा, पर सफलता दी इतबार नहीं, मैं अमीर नहीं बन सकदा, सफलता हो रान लगए है, तुसी अमीर होन दी अपेख्या, अमीरी दे रा बंद कर रहे हो, तो लोग के जनरल रांगट दापनियां फोजानु इकत्तर करके ए समझोना के जेत सफलता दी आस नहीं दुश्मन बड़ी ताकत वाला है तावी म्यास करदा के असी स्वय बल वरतांगी ते जे ग्रांट अपनी सेनानु हारं दी पावना परगट करदा ता दुश्मन दी तोप आप पहला गोड़ा चल दी वहार जन्दा सेना उस पावनु अपना लेंदी यह मन्यां के हाथ इसमझा जन्दा के रणके तच नेपोलीयन दी सिर्फ पाजरी ही सेना लें जितत दा आस उन्दी सी उन्हें प्यांकर लड़ायां सिर्फ एसे ली जित लेंचा कि उफ हार जा उत्षा हेंतानू जानदाई नहीं सी, उदा नाम तक नहीं सी लेंदा। अगला लेक है, निराश क्यों हुन देओ। जिस व्यक्ति दे सुबा आची निराशा परी हुवे, उत्षा ना हुवे, स्वय विचारा कारण मर्या हुवे, ना पक्खी हुवे, निर्जीव बन बिर्ती हुवे, उन्नू पावांदा मर्या हुए आख देया। किनी हैराणी दी गाल है, असी सेत नू वर्मन देया, पर हमेशा सेत नास दी गाल कर देया। असी खुश शान ते सुखी रहना चौनेयों पर फेर भी निराश विचारां दा स्वागत कर दिया, निराश ता संकल्पां दा भी नाश कर दिया, मन ते शक्ती दा बड़ा डूंगा सबन दै, मन हीन होन नाल सरीर हीन होन दै, तो अन्वे जान लेना चाहिद है कि निराशा असी विचारा नाल सब कुछ नास हो जान दै, इस नाल खुशी खतम हो जान दिया, अदर्श दा नाश होन दै, जीवन वेगर दा नश्ट होन दै, एक अजीव तथ है कि महान लोक भी निराशा दे कारण मन्सक रोग दे, शिकार हो जान दिया, सफलता च रोग बन जान दिय मान्च लगातार निराशा नाल कारज शक्ती मन्द पैजान दिया, अदर्श तुंदले हो जान दिया, मानसिक बाल खतम होन दै, जेते रखो जिन्नी वार भी तुसी निराशा दा खाम देओ, उन्नी वार उस मैल नू टौं देओ, जड़ा तुसी मेनत नाल बनाया सी, जिन मान कम मेनत द कम है, परबत ते प्यार तरना बहुत होक्त है, पर उतरना बहुत ही असान है, जे लोका नू पता हुए के माडे विचार नुकसान कर दिया, तो उन्ना नू नेडे ना उन दे, इच रित्तर नू दीन कर दिया, सेत नू हीन, निराशा चेतना नू खतम कर दिय जोबन काल्ट निराशा बहती होंदी है। कई दर लोकात मत्यावी कर लेंदी है। सफलता ते प्रोसा करना चाहिए। जे काम करन दे इच्छा होगे तासी कोई काम कर सकते है। मैं एक जये बंदेनु जानदा जिड़ा कदे कदे बड़ाई गौरप पूरन टांग नलवी हार कर दा है। बड़िया मनोरंजन पूरन गलां कर दा है। उस वेले बुद्धी मानते जस्वी, चंगा, खासते उत्तम लग दा है। अगले ही दिन ठीक तरा नाल गल नहीं करेगा। पैड़ी तरा म बोलेगा। उस वेले उधी मानसिक हालते नहीं बदल जान दी है कि उत्षा हीन हो जान दे। ते मैं इक जई औरतनों भी जान दा जड़ी हालत पल पारवेच बदल जान दी है। उप वक्ता थी कबू नहीं कार सकती। कदे फोल्वां कोमल हो जाएगी, कदे बिजलीवां गरम। उधी विगडी मन हालत ही इधा कारन है। यह उग्णों दी कारज कुशलता दा पतन कर रहे है। जीवन तूड कण जा कोई वाल इक चल्दी कड़ीनु बंद कार देल्लै। उसे तरह मन्च दीन, हीन, पावान नाल विकास रुक जल्द है। साड़े मन्च महान कमानु करंदी पर विर्ती होनी चाहिए। साड़ी मन्द शाजय होनी चाहिए। कि असी उत्तम काम करिये। मन विर्तीनु आस नाल परिये। असल च मनुखी कलपना माडियां कलनांदा अंदाजा बड़ी जल्दी लालें दिये। माडे चित्तर बड़ी कुशलता नल बनाओ दिये। जादके चंगे चित्तर बनाओंदावनों वियास करना पर दिये। कल्पनानू चंगे चितर बनोंदा भ्यास करवाओ, मन ठीको वेता हर चीज मननू सोनी लग दिया, स्वेर्दी स्यारनू जाओ, ठंडी ठंडी हवादी बुल्ले सानू सेध्यन दिया, खुश कर दिया, पंची, सूरज, बार, रुख, भुटे, फुल, सब सोने लग दिया, द मन हालत नू का भूच रखे, मन आस, निर्मल, साफती, साच नल परके रखो, तो अनू कुदरत वेच सत्यम, शिवम, सुंदरम नजर आएगा, असी कुदरत नू जो देवांगे, उही उस तो लवांगे, जे मन केब हालत वेच चाह, कुदरत देवी पावदान्च देएग देब पावानल देब चीज़ा मिल दिया हन। इक ही कारण हो सकता है कि आसी काड़िया अनक लाखे स्वैद दुनिया वेख सकी है, मन, हाल, वरासच नहीं मिलता है, आसी उसे तरह इनू बदल सकते हैं, जीवन कपड़े जिमें कपड़े बदल देएं, उत्षात इह मतनाल कामल हो, इच्छा बाल दे हाथ वेच सब कुछ होंदे, दुनिया सोनी, प्यार मई, गौर मई है, जीवन, सूरज, तुन्दनू खतम करदा, इसे तरह आस, शादे चोवनाल, निराशा दूर होंदी है, जे असी बंजर तरतीनू पुजाओ बणा सकते हैं, ता मन वेच्छों निराशा दे चाड़नू खतम कार, सोने फोल खड़ा सकते हैं, उन्ती विच, रुकावट, तुसी ओसे इनसान दे बारिच की सोचों के जड़ा, यह जान दे होए भी के उधी कार दे ब्रेक ठीक तरह नल काम नहीं कर रहे हैं, उन्हों बड़ी तेजच चलोंदे, तुसी अंदाजा ला सकते होंदे की हालत होएगी, ओ किते ना किते जरूर टकर मारेगा, आप भी मरेगा, या तुक दुर्गट ना करेगा, जा किसे होर दी हान नहीं करेगा, इस तरह जिड़ा व्यक्ति उन्ती ले निरंतर चिंता कर दा हैं, पर उस विच संजम शक्ती नहीं हैं, उग्ये नहीं बात सकता, चिंता कारज को शल अगर होंदा है, सड़ी स्रीच अनुआनू जीवन देन वड़ी किरिया मंद हो जान दी है, शक्ती कमजोर हो जान दी है, कई औरतां परवार्दे लोकानू काम चौन वड़ी हैं, रोकां बारे जानू करवांदी हैं, पर यह नहीं सोई दियां कि ओ अपने परवार्दा सानू अशान्त नहीं होना चाहिदा, जरा उस वपारी दी कल्पना करों जिदा दुवाला निकल गया होगे, जो बची होई पुझी नू बैंक चौन करके सुड़ दे, तसी पागली आखांगी, असी काल्पनिक मुसीबतां वेचा मुली शक्ती खर्च कर दे, मुसीबत दा मुकावला उत्षा तेती रजनाल करना चाहिदा, डर काम बालनू खतम करके स्रीनू कमजोर करदे, नजरनू तुंदला उत्षानू ठंडा जित दी संबावनानू खतम करदे, डरनू कदे नेडे ना उन दियो, चिंता तनमानू तोड़ दें दियो, नेडे ना उन दियो, जिना गावा नू मक्खी मच्चर तांग कर दियो, ना ता पूरा दुद्दे निया थे, ना ठीक तरह खान दिया, जिना नू मक्खी मच्चर तांग नहीं कर दियो, ठीक दुद्दे न दिया, दिमाग तंतुआ नू जे चिंता ने सताया हुए, ता उ स्वे काम किमे करने, मनुख लगातार जिस चीज़ दी कामना करदा है उन्हों देर स्वेर प्रापत करी लेंदा है पर चिंता करनाल कामना पूरे नहीं होती। जे डर सड़े मांच पक्की जगा बना लए तब पागलपन तक भी हो सकता है। चिंता सफलता दी वेरी है। चिंता दे कारण कोई वेच्छा पूरण नहीं हो सकती। चिंता वड़ा बन्दा किसे काम दा बोज नहीं चुक सकता। मैं कजयव यक्ती नहीं जानदा जी दे बारेच उदे मित्रा ने क्या सी के उनुँ जीवन च महान सफलता मिलेगी। पर उपंजास साला दी उमर तक कोई काम नहीं कार सकया। चिंता करन्दी आदत नहीं होनु कोई कम करन्दी देता। निशाना सकत मेनत विच्छों दिये। निश्ठा सकत मेनत विच्छों दिये। यसी कवार चंगीतरां समझ लिए के चिंता सानु अगेनी वदन देंदी। फिर असी एनुँ जीवन चो बार कड़ देंगे। उत्षा हिम्मत्ती रिच्ते बुद्धी मतानु उपनाओ, चिंता ते डार साड़ी उन्ती च रोक बान देहन सानु अपने मान च पूरे निश्चे नाल एनु बार कड़ देना चैदा है। तानु आदु